अस्सलाम वालेकुम welcome back to my YouTube channel Adobe Photoshop. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है ओल्ड से new photo किस तरह तैयार की जाती है। छोटी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो को हम न्यू पेज की फ़ोटो तैयार करेंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। जी सबसे पहले हम पहले अडोब शॉप ओपन करेंगे। जी हमारा अडोब फोटोशॉप रेडी हो चुका है। इसके बाद हमने जो फ़ाइल लेनी है वो हम कंट्रोल ओ के साथ ले सकते हैं, यानी कि जो फाइल आपने तैयार करनी है उसका आप ओपन करेंगे। ये मेरी फ़ाइल है, इसको पहले मैं सीधा करूँगा। जी ये देखिए सीधा हो गया। इसके बाद मैंने इसकी क्रॉपिंग करनी है, इसको क्रॉप करूँगा जो साइज़ मुझे चाहिए। इसी तरह आपने करना है, जो साइज़ आपको चाहिए उस साइज़ का आपने क्रॉप कर लेना है। जी क्रॉप करने के बाद इसके कलर एडजस्टमेंट करनी है कंट्रोल शिफ्ट एल के साथ या शॉर्ट की कंट्रोल एल के साथ आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। जी ये देखिए कंट्रोल एल के साथ ये आएगा ऑटो लेवल। और इसके बाद अगर इसे आपका एडजस्टमेंट ना हो तो कंट्रोल एम के साथ भी आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। जी एडजस्टमेंट करने के बाद ऐसे आप मज़ीद क्रॉप कर सकते हैं ताकि जो हमारे पास बॉर्डर है वाइट वाइट वो ख़त्म हो जाए। जी क्रॉप करने के बाद अब हम इसका बैकग्राउंड रिमूव करेंगे। तो इसके लिए हम डब्ल्यू टूल इस्तेमाल करेंगे या एल टूल इस्तेमाल करेंगे या पी टूल इस्तेमाल करेंगे। इन तीनों में से कोई भी टूल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। डब्ल्यू टूल का काम है सिर्फ कलर एडजस्टमेंट। कलर के जिस कलर में आप क्लिक करेंगे वो कलर उसने ऑटो लेवल के साथ बाउंड कर लेना है। और जो है एल टूल वो आपने फिंगर के साथ करना है, यानी कि माउस जिधर जिधर लेके जाएंगे उधर उधर वो कलर एडजस्टमेंट यानी कि आपका बैकग्राउंड सेलेक्ट करता जाएगा। और पी टूल के साथ भी इसी तरह है, जहाँ जहाँ आपका माउस क्लिक करेगा वहाँ वहाँ आपका बैकग्राउंड सेलेक्ट होता जाएगा।
जी, एरिया सेलेक्ट करने के बाद इसको हम फीदर लगाएंगे, कंट्रोल आल्ट प्लस डी, और नीचे जो तस्वीर है उसे हम हाइड कर देंगे और इसको कंट्रोल जे करके कॉपी कर लेंगे, यानी कि उसकी एक कॉपी भी तैयार कर लेंगे ताकि हमारे पास एक एक्स्ट्रा कॉपी हो। अगर उसके साथ हमारे कुछ डिलीट भी हो जाए तो हमारे पास एक एक्स्ट्रा कॉपी पड़ी हो। ये इसके बाद हम इसके चेहरे के ऊपर फिनिशिंग करेंगे थोड़ी सी, यानी कि कलर एडजस्टमेंट करेंगे ताकि डार्क एरिया और लाइट एरिया दोनों मिक्स हो जाए, बराबर हो जाए।
इसके बाद जो हमारे कानों की ब्लरिंग है, यानी कि जो हमारे कान ज़्यादा ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, इसको हम बराबर करेंगे कटिंग करके, ताकि बराबर हो जाएं कान। दोनों साइडों पे इसी तरह ही हम करेंगे। कटिंग होने के बाद अब हम कंट्रोल ओ करेंगे और न्यू फाइल पे जाएंगे। जो कलर हमने बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है या जो बैकग्राउंड चाहिए हमें वो ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद तस्वीर को उसके ऊपर एडजस्ट करेंगे। जी ये रही हमारी बैकग्राउंड, इसको हम ओपन कर लिए। अब इसको कॉपी करके हम अपनी तस्वीर वाले हिस्से पे लेके आएंगे और इसको हम अब कंट्रोल टी के साथ बड़ा करेंगे ताकि तस्वीर के पीछे ये एडजस्ट हो जाए। जी ये देखें हमारी बैकग्राउंड सेलेक्ट हो चुकी है, एडजस्ट हो गई है। अब हमें तस्वीर के साथ इसको थोड़ा सा लाइट या डार्क करना है। जी तस्वीर लाइट डार्क करने के बाद इसके ऊपर हमने फ़िल्टर इस्तेमाल किया है। देखिए हमने फ़िल्टर इस्तेमाल किया है। इस फ़िल्टर का लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप बेशक इसे डाउनलोड कर लीजिएगा।
जी, ये फ़िल्टर थोड़ा सा स्लो काम करता है, मगर तस्वीर अनब्लर हो जाएगी, यानी कि जो ब्लर नज़र आ रही है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। जी, ये देखें फ़िल्टर के बाद की तस्वीर। अब इसे हमने एडजस्ट करना है और नीचे जो नेम प्लेट है इसको हम तरतीब दे देंगे। अब ये जो नेम प्लेट मैंने स्नैप टूल के साथ सही की है। अब इसके ऊपर हम नेम लिखेंगे। नेम का नेम एडजस्ट करने के बाद इसका कलर भी चेंज कर देंगे ताकि जिस कलर में पहले नेम लिखा हुआ था उसी कलर में लिखा रहे। जी, ये देखें नेम प्लेट भी तैयार हो गई है। अब हमारी ये फ़ोटो रेडी है, इसको हम सेव करेंगे। ये ले हमारी फ़ोटो सेव भी हो गई है। अब आप खुद देख सकते हैं पहले वाली फ़ोटो और अब वाली फ़ोटो में कितना फ़र्क है। दोनों फ़ोटो आपके सामने हैं, देख देख लें। और हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। Thank you for watching.